कहानी सुनिये में लीजे सुनिये प्रेम चंद की लिखी कहानी प्रेर्णा वाचन समीर गोस्वामी का है मेरी कक्षा में सूर्प्रकाश से जादा उदमी कोई लड़का ना था बलकि यहों कहो कि अध्यापन काल के दस वर्षों में मुझे ऐसी विशम प्रकरती के शिस्स से साबका न पड़ा था कपट के रीड़ा में उसकी जान बसती थी अध्यापकों को बनाने और चिड़ाने उद्योगी बालकों को छिड़ने और रुलाने में ही उसे आनंद आता था ऐसे ऐसे शडियन्त रचता ऐसे ऐसे फंदे डालता ऐसे ऐसे मनसूबे बांदता कि देखकर आश्यर होता था गिरोह बंदी में अभ्यस्त था खुदाई फौजदारों की एक फौज बना ली थी और उसके आतंक से शाला पर शासन करता था मुख अधिश्ठाता की आग्या टल जाए मगर क्या मजाल की कोई उसके हुक्म की अवग्या कर सके इस्कूल के चप्रासी और अर्दली उससे थर थर कापते थे इंस्पेक्टर का मुआइना होने वाला था मुख अधिश्ठाता ने हुक्म दिया कि लड़के निर्दिष्ट समय से आधा गंटा पहले आएं मतलब यह था कि लड़कों को मुआइने के बारे में कुछ जरूरी बाते बता दी जाएं मगर दस बच गए इंस्पेक्टर साहब आकर बैठ गए और मदर से में एक लड़का भी नहीं ग्यारे बचे सब छातर इस तरह निकल पड़े जैसे पिंजड़ा खोल दिया गया हो इंस्पेक्टर साहब ने कैफियत में लिखा डिसिप्लिन बहुत खराब है प्रिंसपल साहब की किरकिरी हुई अध्यापक बदनाम हुए और यह सारी शरारत सूर्य प्रकाश की थी मगर बहुत पूछताच करने पर किसी ने सूर्य प्रकाश का नाम तक नहीं लिया मुझे अपनी संचालन विधी पर गर्व था ट्रेनिंग कॉलेज में इस विषय में मैंने ख्याती प्राप्त की थी मगर यहां मेरा सारा संचालन कौशल मूर्जा खा गया कुछ अकल ही काम नहीं करती कि शैतान को कैसे मार्क पर लाएं कई बार अध्यापकों की बैठक हुई पर यह गिरह न खुली नई शिक्षय विधी के अनुसार में दंड नीती का पक्षपाती न था मगर हम यहां इस नीती से केवल विरक्त थे कि कहीं उप्चार रोग से भी असाध्धना हो जाए सूर प्रकाश को स्कूल से निकाल देने का प्रस्ताव भी किया गया पर इसे अपनी अयोगता का प्रमान समझ कर हम इस नीती का वेवार करने का साहस न कर सके बीस बाइस अनुभवी और शिक्षण शास्तर के आचार एक बारह तेरह साल के उद्दंड बालक का सुधार न कर सके यह विचार बहुत ही निराशा जनक था यह तो सारा इसकूल उससे तरही तरही करता था मगर सबसे जादा संकट में मैं था क्योंकि वह मेरी कक्षा का शात्र था और उसके शरार्तों का कुफल मुझे भोगना पड़ता था मैं इसकूल आता तो हरदम यही खटका लगा रहता था कि देखें आज क्या विपत्ती आती है एक दिन मैंने अपनी मेज की दराज खोली तो उसमें एक बड़ा समेड़क निकल पड़ा मैं चौक कर पीछे हटा तो क्लास में एक शूर मच गया उसकी और सरोश नेत्रों से देख कर रह गया सारा घंटा उपदेश में बीट गया और वह पठ्था सिर जोकाए नीचे मुस्कुरा रहा था मुझे आश्चर होता था कि यह नीचे की कक्षाओं में कैसे पास हुआ एक दिन मैंने गुस्से से कहा तुम इस कक्षा से उमर भर पास नहीं हो सकते सुर्परकाश ने अविचलित भाव से कहा आप मेरे पास होने की चिंता न करें मैं हमेशा पास हुआ हूँ और अब भी हो ही जाओंगा असंभव असंभव संभव हो जाएगा मैं साश्चर उसका मुँँ देखने लगा जहीन से जहीन लड़का भी अपनी सफलता का दावा इतने निर्ववाद रूप से न कर सकता था मैंने सोचा वह प्रश्ण पत्र उडा लेता होगा मैंने प्रतिग्या की अब की इसकी एक चाल भी न चलने दूगा देखूं कितने दिन इस कक्षा में पड़ा रहता है आप घबडा कर निकल जाएगा वार्शिक परिक्षा के अफसर पर मैंने असाधरन देख भाल से काम लिया मगर जब सूर प्रकाश का उत्तर पत्र देखा तो मेरे विस्माई की सीमा न रही मेरे दो पर्चे थे दोनों में ही उसके नंबर कक्षा में सबसे अधिक थे मुझे खूब मालूम था कि वह मेरे किसी पर्चे का कोई भी प्रश्न हल नहीं कर सकता मैं इसे सिद्ध कर सकता था मगर उसके उत्तर पत्रों को क्या करता लिपी में इतना भेद ना था जो कोई संदेह उत्पन न कर सकता मैंने प्रिंस्पल से कहा तो वह भी चक्रा गए मगर उन्हें भी जान बूझ कर मक्खी निगलनी पड़ी मैं कदाचित सुभाव से ही निराशावादी हूँ अन्न ध्यापकों को मैं सुर्परकाश के विशय में जरा भी चिंतित न पाता मानो ऐसे लड़कों का स्कूल में आना कोई नई बात नहीं मगर मेरे लिए वो एक विकट रहस से था अगर यही ढंग रहे तो एक दिन वो या तो जेल में होगा या पागल खाने में उसी साल मेरा तबादला हो गया यद्यपी यहां की जलवाई मेरे अनकूल थी प्रिंस्पल और अन अध्यापकों से मेरी मैत्री हो गई मगर मैं अपने तबादले से खुश हुआ क्योंकि सुर्परकाश मेरे मार्ग का काटा न रहेगा लड़कों ने मुझे विदाई की दावत दी और सब के सब इस्टेशन तक पहुँचाने आए उस वक्त सभी लड़के आँखों में आसू भरे हुए थे मैं भी अपने आसूं को न रोक पाया सहसा मेरी निगाह सुर्परकाश पर पड़ी जो सबसे पीछे लज्जित खड़ा था मुझे ऐसा मालूम हुआ कि उसकी आँखें भी भीगी थी मिरा जी बार बार चाहता था कि चलते चलते उससे दो चार बात कर लू शायद वह भी मुझे से कुछ कहना चाहता था मगर न मैंने पहले बातें की ना उसने हाला कि मुझे बहुत दिनों तक इसका खेद रहा उसकी जिजग तो शमाई युग थी पर मेरा अवरोध अश्चम था संभव था उस करना और गलानी की दशा में मेरी दो चार निश्कपट पाते उसके दिल पर असर कर जाते मगर इनी खोए हुए अफसरों का नाम तो जीवन है गाड़ी मंदगती से चली लड़के कई कदम उसके साथ दोड़े में खड़की से बाहर सिर निकाले खड़ा था कुछ देर तक मुझे उनके हिलते हुए रूमाल नज़र आए फिर वेरे खाएं आकाश में विलीन हो गई मगर एक अलप काई मूर्ती अभी प्लेट फॉर्म पर खड़ी थी मैंने अनमान किया वह सूर प्रकाश है उस समय में रहर दय किसी विकल कैदी की भाती ग्रणा मलिन और उदासीन ताकि बंधनों को तोड़ तोड़ कर उससे गले मिलने के लिए तड़प उठा नए स्थान की नई चिंताओं ने बहुत जल्दी मुझे अपनी और आकरशित कर लिया पिछले दिनों की याद एक हस्रत बन कर रह गई ना किसी का कोई खत आया ना मैंने कोई खत लिखा शायद दुनिया का यही दस्तूर है वर्षा के बाद वर्षा की हर याली कितने दिनों रहती है सैयोक से मुझे इंगलेंड में विद्ध्या भ्यास करने का अफसर मिल गया वहां तीन साल लग गए वहां से लोटा तो एक कालेज का प्रिंस्पल बना दिया गया यह सिध्धी मेरे लिए बिलकुल आशातीत थी मेरी भावना सौपन में भी इतनी दूर नहीं उड़ी थी किन्तु पदलिपसा और अब किसी और भी उची डाली पर आश्रह लेना चाहती थी शिक्षा मंत्री से रप्त जप्त पैदा किया मंत्री महुदः बुझ पर किरपा रखते थे मगर वास्तों में शिक्षा के मौलिक सिध्धानतों का उन्हें ग्यान ना था मुझे पाकर उन्होंने सारा भार मेरे उपर डाल दिया गोड़े पर सवार वह थे लगा मेरे हाथ में थी। फली आये हुआ कि उनके राजनेतिक विपक्षियों से मेरा विरोध हो गया। मुझ पर जा बे जा आकरमन होने लगे। मैं सिध्धानत रूप से अनिवार शिक्षा का विरोध ही हूँ। मेरा विचार है कि हर एक मनुश् जादा स्वाधिनता होनी चाहिए जिसका उससे निजग का सम्बंद है। मेरा विचार है कि यूरोप में अनिवार शिक्षा की जरूरत है भारत में नहीं। बहुत एक्ता पश्चिमी सभिता का मूल तत्व है। वहां किसी काम की प्रेना आर्थिक लाभ के आधार पर होती है। जिन्दगी की जरूरते जादा हैं इसलिए जीवन संग्राम भी अधिक भीशण है। माता पिता भोग के दास होकर बच्चों को जल्द से जल्द कुछ कमाने पर मजबूर करते हैं। इसकी वज़ए है कि वह मद का त्याग करके एक शिलिंग रोज बचत कर ले। वे कमसिन बच्चे को एक शिलिंग की मजदूरी करने के लिए दबाएंगे। भारती जीवन में सत्विक सरलता है। हम उस वक्त तक अपने बच्चों से मजदूरी नहीं कराते जब तक परिस्तिती हमें विवश ना कर दे। दरिद्र से दरिद्र हिंदुस्तानी मजदूर भी शिक्चा की उपकारों का कायल है। उसके मन में यह अभिलाशा होती है कि मेरा बच्चा चार अक्षर पड़ जाए। इसलिए नहीं कि उसे कोई अधिकार मिलेगा बलकि केवल इसलिए कि विद्या मानवी शील का श्रंगार है। अगर यह जानकर भी हुआ है अपनी में युग शिक्षकों का अभाव है। अर्द शिक्षित और अल्प वेतन पाने वाली अध्यापकों से आप यह आशा नहीं कर सकते कि वह कोई उचा आदर्श अपने सामने रख सके। अधिक से अधिक इतना ही होगा कि चार पांच वर्ष में बालक को अक्षर का ग्यान हो प्राप्त कर सकते हैं उतना बालकाल में तीन साल में भी नहीं कर सकते मदरसे बाहर एक सच्छव आयू तो मिलती प्राकर्ति एक उनभव तो प्राप्त होते दो आप उसके मांसिक और शारिर एक दानों विधानों की चल काड़ देते हैं। इसलिए जब प्रांतिये फ्यवस्थापि का सभा में अनिवार शिक्षा का प्रस्ताव पेश हुआ, तो मेरी प्रेणा से मिनिस्टर साहब ने उसका विरूत किया। नतीजा यह हुआ कि प्रस्ता अस्विक्रत हो गया फिर क्या था मिनिस्टर साहाब और मेरी वहे ले दे हुई कि कुछ न पूछे व्यक्तिकत आक्षिप किये जाने लगे मैं गरीब की बीबी था मुझे सब की भावी बनना पड़ा देश द्रोही उन्नती का शत्रू और नौ मिश्पूर होकर उस चप्रासी को बहाल करना पड़ा यह अपमान मेरे लिए असहे था शायद कोई भी इसे सहन न कर सकता मिनिस्टर साहाब से मुझे शिकायत नहीं वो मजबूर थे हाँ इस वातावरन में काम करना मेरे लिए दुसाद्ध हो गया मुझे अपने कालेज के आंत्रिक संगठन का भी अधिकार नहीं अमुक क्यों नहीं परिक्षा में भेजा गया अमुक के बदले अमुक के बदले अमुक को क्यों नहीं छातर वरत्ती दी गई अमुक अध्यापक को अमुक कक्षा क्यों नहीं दी जाती है इस तरह के सारहीन आक्षेपों ने मेरी न से काम लेंगे मगर उन्होंने न्याय की जगह नीती को मानने समझा और मुझे कई साल की भक्ती का यह फल मिला कि मैं पद्चित कर दिया गया संसार का ऐसा कटू अनभव मुझे अब तक न हुआ था ग्रह भी कुछ पुरे आ गये थे उन्हीं दिनों पत्नी का देहांत हो गया अन्तिम दर्शन भी न कर सका संध्या समय नदी तड़ पर सेर करने गया था वे कुछ अस्वस्त थी लोटा तो उनकी लाश मिली कदाचित हिर्दय की गती बंद हो गई थी इस आगहात ने कमर तोड़ दी माता के प्रसाद और आशीरवास से बड़े-बड़े महान पुरुश करतार्थ हो गए थे मैं जो कुछ हुआ पत्नी के प्रसाद और आशीरवास से हुआ वे मेरे भागे की विधात्री थी कितना अलोक एक त्याग था कितना विशाल धैरे उनके माधुर में तीक्ष्णता का नाम भी न था मुझे याद नहीं आता कि मैंने कभी उनकी ब्रकुटी संकुछ देखी हो निराश होना तो जानती ही ना थी मैं कई बार सخت बीमार पड़ा हूँ वैद भी निराश हो गए पर व उने विश्वास था कि वे अपने पती के जीवन काल में बरेंगी और वही हुआ भी मैं जीवन में अब तक उन्हीं के साहरी खड़ा था जब वो अवलंब ही ना रहा तो जीवन कहा रहता खाने और सौने का नाम जीवन नहीं है जीवन नाम है सदेओ आगे बढ़ते रहने की लगन का, यह लगन गायब हो गई, मैं संसार से विरख्त हो गया और एकांतवास में जीवन के दिन व्यतीत करने का निश्चय करके एक छोटे से गाउँ में जा बसा, चारो तरफ उंचे उंचे तीले थे, एक ओर गंगा बेहती थी, मैंने नदी के किनार एक छोटा सा घ गाओं के लड़कों को जमा कर कुछ पढ़ाया करता था। उसकी यहां इतनी ख्याती हुई कि आसपास के गाओं के छात्र भी आने लगे। एक दिन मैं अपनी कक्षा को पढ़ा रहा था कि पाटशाला के पास एक मोटर आकर रुकी और उसमें से जिले के डिप्टी कमिशनर मैं उस समय के वाले कुर्ता और धोती पहने हुए था। इस वेश में एक हाकिम से मिलते हुए शर्म आ रही थी। डिप्टी कमिशनर मेरे समीप आये तो मैंने जहेंपते हुए हाथ बढ़ाया। मगर वह मुझसे हाथ मिलाने के बद ने मेरे पेरों की और जुके और उन प सिर रख दिया। मैं कुछ ऐसा सिर पिटा गया कि मेरे मुह से एक शब्द भी न निकला। मैं अंग्रीजी अच्छी लिखता हूँ दर्शन शास्त्र का भी आचार हूँ। व्याख्यान भी अच्छे दे लेता हूँ मगर इन गुड़ों में एक भी श्रद्धा के योग न मैं अभी इसी विस्माय में पड़ा हुआ था कि डिप्टी कमिशनर ने सिर उठाया और मेरी तरफ देख कर कहा आपने शायद मुझे पहचाना नहीं। इतना सुनते ही मेरे इसमरती नेत्र खुल गए। बोला आपका नाम सूरु प्रकाश तो नहीं है। जी हां मैं आपका वही अभागा शिश्य हूँ। बारह तेरह बर्श हो गए। सूरु प्रकाश ने मुस्कुरा कर कहा अध्यापक लड़कों को भूल जाते हैं पर लड़के उन्हें हमेशा याद करते हैं। मैंने उसी विनोत के भाव से कहा तुम जैसी लड़कों को भूलना असंभाव सूरु प्रकाश ने विनीत सूर में कहा उन्ही अपराधों कुछ हमा कराने के लिए सेवा में आया हूँ। मैं सदेव आपकी खबर लेता रहता था। जब आप इंगलेंड गए तो मैंने आपके लिए बार बदाई पत्र लिखा पर उसे बेज ना सका। जब आप प्रिंस से अधिक हुआ पर इसका जरा भी अन्मान ना था कि आप यहां एकांत सेवा कर रहे हैं। इस उजाडगाओं में आपका जी कैसे लगता है। इतनी ही अवस्ता में आपने वानपरस्त ले लिया। मैं नहीं कह सकता कि सूरु प्रिकाश की उन्नती देखकर मुझे कितना मिश्वास कहात के शिकार हुए। मेरा अनभव दो बहुत कम है मगर इतने ही दिनों मुझे मालूम हो गया है कि हम लोग अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना नहीं जानते। मिनिस्टर साहब से बैठ हुई तो पूछूँगा कि क्या यहीं उनका धर्म था। मैंने जव पनावट नहीं सत्त कहता हुँ कि यहां मुझे जो शांती है वो और कहीं ना थी। इस एकांत जीवन में मुझे जीवन के तत्वों का वो ग्यान हुआ जो संपत्ति और अधिकार की दोड़ में किसी तरह संभव ना था। इतिहास और भूगूल के पोथे चाटकर कि अटालिका तक पहुँचने में दूसरी जिन्दगी ही जीनों का काम देती है आप उन्हें कुचल कर ही लक्ष तक पहुँच सकते हैं वहां सोजन्य और साहन भूती का इस्थान ही नहीं मुझे ऐसा मालूम होता है कि उस वक्त मैं हिंसक जन्तूओं से घिरा हुआ था और मेरी सारी शक्ति अपनी आत्मरक्षा में लगी रहती थी यहां मैं अपने चारों और संतोश और सरलता देखता हूँ मेरे पास जो लोग आते हैं कोई स्वार्थ लेकर नहीं आते और ना मेरी सेवां में प्रिशन सा या गौरों की लाल सा है यह कहकर मैंने सूर परकाश के चहरे की और गौर से देखा कपट मुसकान की जगा इकलानी का रंग था शायद यह दिखाने आया था कि आप जिसकी तरफ से इतने निराश हो गए थे वो अब इस पत को सुशोभित कर रहा है वो मुझे अपने सदुद्द्यों को का बखान करना चाहता था मुझे अपनी भूर मालूम हुई एक संपन आदमी के सामने सम्रध्धी की निंदा उचित नहीं मैंने तुरंत बात पलट कर कहा मगर तुम अपना हाल तो कहो तुमारी है काया पलट कैसे हुई तुमारी शरारतों को याद करता हूं तो अब भी रोएं खड़े हो जाते हैं किसी देवता क वर्दान की सिबग कहीं और ये विभूती नपराप्त हो सकती थी सूर प्रकाश ने मुस्कुरा कर कहा आपका अशिरवाद था मेरे बहुत आगरे करने पर सूर प्रकाश ने अपना विरतांत सुनाना शुरू किया आपके चले जाने की कई दिन बाद मेरा ममेरा भाई इसकूल में दाखिल हुआ उसकी उम्र आठ नौ साल से जादा ना थे प्रिंस्पल साहब उसे हॉस्टल में न लेते थे और ना मामा साहब उसके ठहरने का प्रबंद कर सकते थे उन्हें इस संकटकाल में देखकर मैंने प्रिंस्पल साहब से कहा उसे मेरे कमरे में ठहरा दीजिए प्रिंस्पल साहब ने से नियम विरुद्ध बतलाया इस पर मैंने बिगड़कर उसी दिन हॉस्टल छोड़ दिया और एक किराय का मकान लेकर मोहन के साथ रहने लगा उसकी माँ कई साल पहले मर चुकी थी इतना दुबला पतला कमजोर और गरीब लड़का था कि पहले ही दिन मुझे उस पर दया आने लगी कभी उसके सिर में दर्द होता कभी जोरह हो जाता आए दिन कोई न कोई बीमारी खड़ी रहती थी इधर साज हुई और उसे जपकी आने लगी बड़ी मुश्किल से भोजन करने उठता दिन चरते तक सोया करता और जब तक मैं गोध में उठा कर बिठा न देता उठने का नाम न लेता रात को बहुदा चौक कर मेरी चारपाई पर आ जाता और मेरे गली लिपट कर सोता मुझे उस पर कभी क्रोध ना आता कह नहीं सकता क्यों मुझे उससे प्रेम हो गया मैं जहां पहले नौ बजे सोकर उठता था अब तड़के उठ बैटता और उसके लिए दूद गरम करता फिर उसे उठा कर आँख मूँ धुलाता और नाश्टा कराता उसके स्वास्त के विचार से नित वायू सेवन को ले जाता मैं जो कभी किताब लेकर न बैटता था इसे घंटो पड़ाया करता मुझे अपने दायत्तु का इतना ग्यान कैसे हो गया इसका मुझे आश्चर है उसे कोई शिकायत हो जाती तो मेरे प्राण नकों में समा जाते डॉक्टर के पास दोड़ता दवाइं लाता और मोहन को खुशामत करके दवा पिलाता सदेव यही चिंता रहती थी कि कोई बात उसकी इच्छा के विरुध न हो जाए उस बेचारे का यहां मेरे सिवा दूसरा कौन था मेरे चंचल मित्रों में से कोई उसे चिड़ाता या छेड़ता तो मेरे तेओरिया बदल जाते थी कई लड़के मुझे बूड़ी दादी कहकर चिड़ाते थे पर मैं हसकर टाल देता था मैंने उसके सामने एक भी अनुचित शब्द मुझे नहीं निकाला यह शंका होते थी कि कहीं मेरी देखा दे कि यह भी खराब न हो जाए मैं उसके सामने इस तरह रहना चाहता था कि मुझे अपना आधर्श समझे और इसके लिए यह मानी हुई बात थी कि मैं अपना चरित्र सुधारू वो मेरा नौ बजे सुकर उटना बाराई बजे तक मटर गश्टी करना नई नई शरारतों के मनसूब बादना और अध्यापकों की आख बचा कर स्कूल से उड़ जाना सब आप ही आप जाता रहा स्वास्त और चरित्र पालन के सिध्धानतों का मैं शत्रू था पर अब मुझे से बढ़कर उन नियमों का रक्षक दूसरा न था मैं इश्वर का उपहास किया करता था मगर अब पक्का आस्तिक हो गया था वो बड़े स्वरल सुभाव से पूछता परमात्मा सब जगे रहते हैं तो मेरे साथ भी रहते होंगे इस प्रशन का मजाग उड़ाना मेरे लिए असंबह होता मैं कहता हाँ परमात्मा तुम्हारे हमारे सब के पास रहते हैं और हमारी रक्षा करते हैं ये आश्वासन पाकर उसका चहरा आनंद से खिल उड़ता था कदाचित वो परमात्मा की सत्ता का अनभव करने लगता था साल ही भर में मोहन कुछ से कुछ हो गया मामा साहब दो बार आए तो से देख कर चकित रह गई आखों में आसु भर कर बोले बेटा तुमने इसको जिला दिया नहीं तो मैं निराश हो चुका था इसका पुनीद फल तुम्हें इश्वर देखे इसकी माँ स्वर्ग में बैटियो ही आशिरवाद दे रही है सुरु प्रकाश की आखें उस वक्त भी सजल हो गई थी मैंने पूछा मौहन तुम्हें बहुत प्यार करता होगा सुरु प्रकाश के सजल नेत्रों में हसरत से भरा हुआ आनंद चमक उठा बोला वह मुझे एक मिनट के लिए भी ना छोड़ता था मेरे साथ बैटता, मेरे साथ खाता, साथ सोता मैं ही उसका सब कुछ था आज मैं संसार में नहीं है मगर मेरे लिए वो अब भी उसी तरह चीता, चाकता है मैं जो कुछ भी हूँ उसी का बनाया हुआ हूँ अगर वो देवी विधान की भाती मेरा पथ पर दर्शक न बन जाता तो शायद आज मैं किसी जेल में पड़ा होता एक दिन मैंने कह दिया अगर तुम रोज नहा ना लिया करोगे तो मैं तुम से न बोलूँगा नहाने से वह ना जाने क्यों जी चुराता था मेरी धमकी का फ़ल यह हुआ कि वह नित प्राता हकान नहाने लगा कितनी ही सर्दी के ओना हो कितनी ही ठंडी हवा चले लेकिन वह इसनान अवश्य करता था देखता रहता था मैं किस बाद से खुश होता हूँ एक दिन मैं कई मित्रों के साथ थेटर देखने चला गया ताकीद कर गया तुम खाना खाकर सो जाना तीन बजे रात को लोटा तो देखा हुए बैठा हुआ था मैंने पूछा तुम सोई नहीं बोला नींद नहीं आई उसी दिन से मैंने थेटर जाने का नाम न लिया बच्चों में प्यार की जो भूख होती है दूद मिठाई और खिलोने से भी जादा मादक जो मा की गोद के सामने संसार की निधी की भी परवाह नहीं करती मोहन की वह भूख कभी संतुष्ट ना होती थी पहाडों से टकराने वाली साहरस की आवाज की तरह वह सदे उसकी नसों में गूजा करती जैसे भूमी पर फैली हुई लटा कोई सहारा पाती ही उससे चिपट जाती है वही हाल मोहन का था वो मुझसे ऐसा चिपट गया था कि प्रथक किया जाता तो उसकी कौमल बेली की टुकडे टुकडे हो जाते वो मेरे साथ तीन साल रहा और तब जीवन में प्रकाश की एक रेखा डालकर अंदकार में विलीन हो गया उस जिर्ण काया में कैसे कैसे अर्मान भरे हुए थे कदाचित इश्वर ने मेरे जीवन में एक अवलंबन की स्रष्टी करने के लिए उसे भेजा था उद्देश पूरा हो गया तो वो क्यों रहता गर्मियों की तातील थी दो तातीलों में मोहन मेरे ही साथ रहा मामा जी के अग्रह करने पर भी घर न गया अब की कॉलेज के चात्रों ने काश्मीर यात्रा करने का निश्चे किया और मुझे उसका अध्यक्ष बनाया काश्मीर यात्रा की अभिलाशा मुझे चिरकाल से थी इस अफसर को गनीमत समझा, मोहन को मामा जी के पास बेज कर मैं काश्मीर चला गया दो महिने बाद लोटा तो मालूम हुआ कि मोहन बीमार है काश्मीर में मुझे बार बार मोहन की याद आती थी और जी चाहता था कि लोटा हूँ मुझे उस पर इतना प्रेम है, इसका अंदाजा मुझे काश्मीर जाकर हुआ लेकिन मित्रों ने पीछा ना छोड़ा उसकी बीमारी की खबर पाते ही, मैं अधीर हो उठा और दूसरे ही दिन उसके पास चाह पहुचा मुझे देखते ही उसके पीले और सूखे हुए चेहरे पर आनंद की इस्पूरती जलक पड़ी मैं दोलकर उसके गले से लिपड़ गया उसकी आँखों में वह दूर दरश्टी और चेहरे पर वह अलौकिक आबा थी जो मंटराती हुई मृत्यों की सूचना देती है मैंने आवेश से काप्तियों फेसवर में पूछा यह तुम्हारी क्या दशा है मौहन दो ही महीने में ये नौबत महुच गए मौहन ने सरन मुसकान के साथ कहा आप काश्मीर की सेर करने गए थे की साल भर की पढ़ाई दो महीने में समाप्त कर ले और इसकूल खुलने के बाद मुझे से इस श्रम का प्रशंसा रूपी उपहार प्राप्त करें मैं किस तरह उसके पीठ ठोकूंगा शाबासी दूँगा अपने मित्रों से बखान करूंगा इन भावनाओं ने अपने सारे बालोचित उत्साह और तलीनता के साथ उसे वशी भूत कर लिया मामा जी को दफ्तर के कामों में इतना आफकाश कहां कि उसके मनुरंजन का ध्यान रखें शायद उसे प्रती दिन कुछ ना कुछ पढ़ते देखकर वह दिल में खुश होते थे उसे खेलते ना देखकर भला क्या कहते भल यह हुआ कि मौन को हलका हलका जौर आने लगा किन्तु उस दशा में भी जौर कुछ हलका हो जाता तो किताब देखने लगता था उसके प्राण मुझे में ही महंगी पड़ेगी तो उधर जाने कर नाम न लेता उसे बचाने के लिए मुझे से जो कुछ हो सकता था मैंने सब किया किन्तु बखाट टाइफाइट था उसके जान लेकर ही उत्रा उसके जीवन का स्वपने मेरे लिए किसी रिशी का आशीरवाद बनकर परसन होती हो यही प्रेणा थी कि जिसने कठिन से कठिन परिक्षाम में भी मेरा बेड़ा पार लगाया नहीं तो मैं आज भी वही मंद बुद्धी सूर्य परकाश हूँ जिसकी सूरत से आप चिरते थे उस दिन से मैं कई बार सूर्य परकाश से मिल चुका हूँ जब वो इस तरब आ जाता है तो बिना मुझसे मिले नहीं जाता है मोहन को अब भी वो अपना इश्ट देव समझता है मानव प्रकृती का यह एक ऐसा रहस है जिसे मैं आज तक नहीं समझ सका